इस समय हम नवसारी के एक casting yard में हैं। यहाँ बुलेट ट्रेन के लिए कास्टिंग का काम चलता है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ girders बनाए जाते हैं। तो गर्डर किस तरीके से बनाए जाते हैं ये देखने के लिए खुद रेल मंत्री यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और यहाँ एक एक चीज़ पर वो जिज्ञासा पूर्वक पूछ रहे हैं कि किस तरीके से काम चल रहा है। और हमारे साथ इस पर बातचीत करने के लिए यहाँ काम करने वाले कुछ लोग हैं, आइए उन्हीं से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि आखिरकार ये काम कितना चैलेंजिंग है। क्या नाम है भाई साहब आपका?
अमित त्रिपाठी नाम है मेरा, मध्य प्रदेश सतना।
कहाँ से हैं आप? मध्य प्रदेश से आकर यहाँ क्या कर रहे हैं?
मैं यहाँ डीएसआई रजिस्ट्रेशन कंपनी है, उसमें इंजीनियर हूँ।
तो यहाँ काम क्या चल रहा है, किस तरीके से काम होता है, जरा समझाइए।
जी, यहाँ तो स्टार्टिंग स्टील बांधना और प्रीटेंशन, मेरा काम पर्सनली प्रीटेंशनिंग का है यहाँ। मतलब हम लोग स्टेशिंग करते हैं, कंक्रीट की स्ट्रेंथ बढ़ाने का काम करते हैं और वेट लॉस करने का। जी,
तो प्री टेंशनिंग क्या होती है?
प्रीटेंशनिंग होती है किसी स्ट्रक्चर का, अगर हमको लोड कम करना है और स्ट्रेंथ बढ़ाना है तो दोनों को एक साथ करने के लिए हम प्रीटेंशनिंग का यूज करते हैं। जी,
अच्छा, तो आप यहाँ क्या कर रहे हैं भाई साहब?
बूम ऑपरेटर।
तो ये क्या होता है?
उसमें कंक्रीट डालता है इसमें।
अच्छा, ये कंक्रीट क्या इस इस, इस मशीन से डाली जाएगी?
मशीन है जी।
किस स्पीड में डालते हैं?
उसका तो, तो टू टू थाउजेंड चल रहा है।
अच्छा, तो ये जो कंक्रीट आप डालते हैं उसमें क्या क्या ध्यान रखते हैं?
अपना ये लेबर का और अपना जो लेवल जो कंक्रीट का लेवल है वही ध्यान देता है और नीचे भी अपना हॉपर का भी ध्यान देता है।
तो यहाँ पर आप देखिए कि किस तरीके से इस मशीन से यहाँ पर तेज रफ्तार में या तेज प्रेशर के साथ इसमें कंक्रीट भरी जाती है। वो कंक्रीट बराबर रहे, कहीं कुछ गड़बड़ ना हो, इसका ध्यान रखा जाता है। मान लिया कभी ऐसा भी होता है कोई गर्डर आपने बनाया और कुछ उसको रिजेक्ट करना पड़ा, उसको Quality कैसे चेक होती है?
Quality का काम तो दू- दूसरा आदमी का है, हम लोग का खाली ओनली ऑपरेटिंग का है।
तो कितने दिन में एक गर्डर बन जाता है?
ग्रेडेड तो बस आठ घंटा में बनता है, आठ बारह आठ बारह घंटा अंदर।
बारह घंटे में एक गर्डर।
हम्म कास्टिंग का और कास्टिंग का बोल रहा हूँ।
अच्छा, जब कास्टिंग हो जाती है उसके बाद कितना वक्त लगता है इसको निकालने में?
वो तो निकलने का काम मेरा नहीं है, खाली ओनली हम लोग ऑपरेटिंग का काम।
तो यहाँ त्रिपाठी जी कितना टाइम लग जाता है?
सात दिन का टाइम लगता है कम से कम, उसकी पैंतीस न्यूटन पर एम स्क्वायर स्ट्रेंथ होनी चाहिए, उसके बाद ही उठाते हैं।
ये कैसे चेक होता है?
क्यूब टेस्ट करते हैं, जब हम इसका कंक्रीट भरते हैं ना तो डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ में तो सौ बाई सौ के तो सात सौ पचास बाई डेढ़ सौ में क्यूब कास्ट करते हैं। उसके बाद वहाँ यू टी एम मशीन से चेक करते हैं कि इसमें कितनी स्ट्रेंथ आ गई आज तक।
अच्छा, स्ट्रेंथ चेक की जाती है। तो क्या सीमेंट को मैंने सुना है पानी भी डाला जाता है, जैसे मान लिया आपने तो पानी भी डालते हैं, भिगोते भी हैं?
नहीं बनाएंगे, मोल्ड बनाएंगे ना तभी तो कंक्रीट डालेंगे। सूखी सीमेंट रहती है और उसमें एग्रीगेट, सैंड, एडमिक्सचर ये सब मिलाते हैं, तो उसको प्रॉपर मोल्ड बनाने के लिए हमको पानी मिक्स करना पड़ेगा सर।
अच्छा, यहाँ हिंदुस्तान की बात करें तो जितने ठेकेदार होते हैं बालू ज़्यादा मिला देते हैं, तो यहाँ कैसे रोका जाता है, किस तरीके से जान पाते हैं?
प्रॉपर Quality चेक की जाती है, क्योंकि भारत का पहला प्रोजेक्ट है बुलेट ट्रेन का, तो Quality के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं। और सबका रेशियो बना हुआ है, जैसे हम ट्वेंटी कंक्रीट हमने डाला है तो one ratio one ratio five, मतलब एक बोरी सीमेंट और डेढ़ बोरी बालू और तीन एग्रीगेट।
तो यहाँ पर आप देखिए गर्डर की लॉन्चिंग की जानी है। ये गर्डर यहाँ से उठाया जाएगा, उसके बाद ऊपर रखा जाएगा। एक खास तरीके की मशीन है जिसके ऊपर रखा जाता है, जिसमें ढेर सारे पहिए हैं। आप देख सकते हैं कि वो मशीन यहाँ पर अगर हम दिखाएं तो ये जो आप देख रहे हैं इस समय ये स्ट्रेडल है।
और इस तरह ये स्ट्रेडल का काम क्या होता है?
इसका लॉन्चिंग का काम कर रहा है, लॉन्चर करता है, मतलब ज़मीन से उठा के और ऊपर पियर कैप के ऊपर शिफ्ट करना है इसको, बस उसका काम खत्म, फिर दूसरा उठाएंगे, फिर शिफ्ट करेंगे, ऐसा रहता है लॉन्चर का काम।
और उसके बाद क्या करते हैं? अच्छा, तो यहाँ पर
और इसके पहले जो गैंट्री आती थी तो मूव नहीं करती थी खुद से, ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि हमारा चार सौ टन पाँच सौ टन वेट लेकर खुद से मूव कर रही है।
यानी खुद ही गैंट्री मूव करती।
हाँ, नहीं इसके पहले से ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल वो जो ट्रेलर वगैरह आते हैं उससे हम लेके जाते थे और वहीं का वहीं वो चढ़ा देती थी। अभी हमने हमारे पास ऐसा कि 180 डिग्री जो भी ये भी गैंट्री है, ये भी गैंट्री, जितनी गैंट्रियाँ हैं टोटल सब 180 डिग्री मूव करती हैं, खुद से लिफ्ट करेंगी और खुद से चल देंगी।
अच्छा, तो आप सोचिए कि technology बदल चुकी है, चीज़ें लगातार बदलती जा रही हैं और यहाँ पर जो bullet train project का काम है वो भी ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। आने वाले दिनों में जब ये काम पूरा हो जाएगा तो इस पर तेज़ रफ्तार ट्रेनें चलेंगी। कैमरामैन हीरानंदन के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Navsari.